नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है taza ho le with riya में। आपने तुणक तुणक तुंग तुणक तुणक तुंग पे डांस किया है? क्या आपने bolo tara ra ra पे डांस किया है? ये सभी गाने उस व्यक्ति के हैं जो पटना बिहार के रहने वाले हैं और जिन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ साथ पंजाबी इंडस्ट्री में भी काफ़ी नाम कमाया है और उनके गाने अभी तक बजते हैं। ख़ास तौर से अगर शादी का माहौल हो या कुछ ऐसे पार्टी वार्टी का माहौल हो तो ये गाना तो बजना ही है। तो daler mehndi की आज मैं बात कर रही हूँ। उनका एक्चुअल नेम जो है वो दलेर सिंह है। उनका जन्म पटना में हुआ है, बिहार में हुआ है। मिरासी कम्युनिटी जो कि पटना बिहार में है, वहाँ उनका जन्म हुआ है। अगर इनकी करियर की बात करें तो शॉर्ट फॉर्म में बोलूँ तो 1991 में इन्होंने अपने भाई बहनों के साथ ही अपना एक ग्रुप फाउंड किया था और वो लोग मिलकर वहीं परफॉर्म करते थे और इन्हें the voice of Asia international ethnic and pop music का अवार्ड दिया गया है कजाकिस्तान में। इसके अलावा इनकी काफ़ी डिटेल है करियर की, तो शुरुआत करते हैं। daler mehndi ने तीन एल्बम कॉन्ट्रैक्ट किया था, bolo tara ra ra जो डेब्यू था उनका, और लगभग 20 मिलियन कॉपीज़ बिकी थी। उस वक्त कैसेट्स हुआ करते थे तो 20 मिलियन कॉपीज़ बिकी थी। उसके अलावा अगर हम बात करें तो इसी एल्बम ने daler mehndi को स्टार बना दिया, दलेर को स्टार बना दिया और उन्होंने best Indian male pop artist का अवार्ड जीता। इसके अलावा एक साल के बाद उन्होंने दर्दी रब रब जो है एल्बम लॉन्च किया और जिसने bolo tara ra ra को भी दाब दिया और ये और भी बड़े चेहरे बन गए। और चैनल we ने इन्हें तीन कैटेगरी में नॉमिनेट किया था अवार्ड शो में और इन्हें channel V best Indian male artist award मिला। 1997 में इनका balle balle रिलीज़ हुआ और सिक्स कैटेगरी इन्हें उस दिन उस समय चैनल में रखा गया। और जैसे कि पहले बाकी सारे album balle balle multi platinum show बना। उसके अलावा the same year Mehndi composed and perform the popular track na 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 re ना रे ना रे साडे नाल, ऐसे कुछ कुछ है गाना। इस गाना को उन्होंने बॉलीवुड फिल्म मृत्यु दत्त के लिए उन्होंने परफॉर्म किया, कंपोज किया और ये भी काफ़ी हिट हुआ, जहाँ पे अमिताभ बच्चन को इन्होंने फीचर किया था इस गाने में और लगभग 1.5 मिलियन यूनिट्स जो है इस गाने का एल्बम जो है वो चला। और भी बहुत सारी है इनकी वो स्टोरी, जैसे 1998 में इनका तुणक तुणक तुन रिलीज़ हुआ जिसने 25 मिलियन का बजट कवर किया। इसके अलावा the song and video was success in India, cementing Mehndi's status as the highest as the India's biggest pop star at that time. तो उस वक्त में daler mehndi बहुत पॉपुलर थे और उन्हें बिगेस्ट पॉप स्टार, उस समय के बिगेस्ट पॉप स्टार के नाम से जाना जाने लगा। 1998 में उन्हें स्क्रीन अवार्ड्स मिले बेस्ट इंडियन पॉप एल्बम का। 2000 में यानी कि 2000, मैं 2001 2002 नहीं बोल सकती, 2000 एग्जैक्ट में इन्होंने एक और एक दाना एल्बम रिलीज़ किया और जिसमें मिक्स जॉनरा रहा, फोक, रॉक और पॉप। और ये वन ऑफ द पॉपुलर गाना रहा साजन मेरे सतरंगिया, साजन मेरे सतरंगिया, ये गाना उनका काफ़ी पॉपुलर रहा जिसमें प्रियंका चोपड़ा जो थी वो फीचर्ड थी और प्रियंका चोपड़ा उसी साल मिस वर्ल्ड भी बनी थी, जिसके बाद काफ़ी पॉपुलर भी हो गई वो। उसके बाद उन्होंने 2001 में काला कौआ काट खाएगा गाना लगाया। तो इनके काफ़ी पॉपुलर सॉन्ग्स हैं, बहुत सारे लंबा लिस्ट है, मैं सब सभी तो नहीं बता सकती, बट कुछ कुछ डिटेल्स मैंने आपको daler mehndi के बताए कि कौन कौन से गाने उनके काफ़ी पॉपुलर हुए हैं, कितना सारा अवार्ड उन्होंने जीता है। और एक और बात बताऊँ कि अगर 1998 की बात करें तो उन्हें कोका कोला का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया था, प्रोडक्ट एंडोर्समेंट, और 30 कॉन्सर्ट जो कि इंडिया में हुए थे उनमें ये फीचर किए गए थे। और इसके अलावा इन्होंने वर्ल्ड वाइड भी परफॉर्म किया, जैसे USA, Canada, Australia, New Zealand, UK, UAE, South Africa, East Africa, Oman, Kuwait, Bahrain, Malaysia, Pakistan, Hong Kong, Singapore, West Indies, Belgium and Netherlands. तो ये इतने सारे जगहों पे इन्होंने परफॉर्म किया। और 2013 में daler mehndi ने यूथ यू फेस्ट फेस्टिवल जो कि स्पेन में होता है वहाँ भी परफॉर्म किया। इन्होंने बहुत बहुत स्टेज परफॉर्मेंस दिया है और काफ़ी लोग इनके फ़ैन हैं। अगर कुछ मूवीज़ की बात करें तो मृत्यु दत्त, na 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 re जो गाना था, और अर्जुन पंडित के द्वारा 1999 में कुड़ियाँ शहर दिया, खौफ, अख लड़ती है, रूबरू, मकबूल की मूवी की, चुपके से मैं, कजरारे कजरारे नैनो वाले, बुलेट एक धमाका मूवी में इश्क आसान है, लकीर 2003 में जो रिलीज़ हुई थी, नचले, अगर ज़िंदगी से वजह मूवी की गाना, रामजी लंदन वाले, भूल न जाएंगे। तो भाई इनकी जो जर्नी रही है बहुत शानदार रही है, बहुत पॉपी पॉपी रही है, यानी कि पॉप स्टार रहे हैं अपने वक्त के। ये daler mehndi आजकल नज़र नहीं आते, लेकिन उनके गाने अभी भी हमारे बीच हैं और जब अभी भी कुछ पार्टी सीन होता है तो हम लोग उनके गाने ज़रूर बजाते हैं और डांस करते हैं। तो सबसे अच्छी बात तो ये है कि मुझे भी नहीं पता था और बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि daler mehndi पटना के रहने वाले हैं, बिहार के रहने वाले हैं। तो भाई अब क्या कह सकते हैं, अब प्रूफ देने की ज़रूरत है क्या बिहार के लोग क्या क्या करते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, आपको फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब चैनल को कर दीजिएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो। बाकी मिलते हैं फिर, नहीं पसंद आया तो फिर उसमें क्या कर सकते हैं, डिसलाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।